सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा instagram की डिलीट मैसेज को वापस कैसे लाएं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर जो डिलीट हो गई है मैसेज, उन्हें आप देखना चाहते हैं दोस्तों, कैसे आपको लाना चाहते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है, किस प्रकार से यहाँ पर अपने डिलीट मैसेज को आप वापस ला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सिंपल तरीके से कोई भी यहाँ पर आपको इसका लॉग आउट वगैरह कुछ भी क्लियर डाटा नहीं करना है, ना तो आपको इसका बैकअप लेना है। बिना बैकअप के यहाँ पर आप अपने डिलीट हुई मैसेज को वापस ला सकते हैं, बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप के यहाँ पर अपने वापस ला सकते हैं डिलीट हुई मैसेज को। तो दोस्तों कैसे लाना है चलिए दोस्तों बताते हैं। सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिल्कुल फ्री होता है, कोई भी इसमें चार्ज नहीं लगता। और आ जाना है हमारे टेलीग्राम पर, टेलीग्राम का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चाहें तो दोस्तों टेलीग्राम पर आए, यहाँ पर सर्च बार में आपको जाना है, यहाँ पर सर्च करना है अनुराग कुशवाहा, और यहाँ पर वन के की फैमिली हमारी कंप्लीट हो चुकी है, तो इसको यहाँ पर आपको ज्वाइन कर लेना है। जो भी लेटेस्ट अपडेट होता है सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमारे टेलीग्राम के ऊपर आपको देखने को मिल जाता है, तो दोस्तों इसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए और लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर कैसे यहाँ पर आप डिलीट चैट को वापस लाना है, तो वापस से हम अपने instagram में आते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो हमारी डिलीट हुई चैट है वो वापस लाना चाहते हैं, तो करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से आपको थोड़ा सा बैक आना है और यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा है योर एक्टिविटी, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर योर एक्टिविटी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन शो कर रहे हैं। तो नीचे की ओर आना है, यहाँ पर आपको लिखा है डाउनलोड योर इन्फॉर्मेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा है रिक्वेस्ट डाउनलोड, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे जो भी आपका अकाउंट है उस अकाउंट पर आपको यहाँ पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है सेलेक्ट इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने इस तरीके से ऑप्शन आ जाता है इन्फॉर्मेशन टाइप्स, क्या चीज़ आप यहाँ पर वापस लाना चाहते हैं, कमेंट्स डिलीट हो चुके हैं वो वापस लाना चाहते हैं, या आपके कॉन्टैक्ट डिलीट हो चुके हैं वो वापस लाना चाहते हैं, या मैसेज डिलीट हो चुके हैं वो वापस लाना चाहते हैं, या मीडिया सेटिंग डिलीट हो चुकी है वो यहाँ पर वापस लाना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपका फॉलोवर्स यानी फॉलो एंड फॉलोइंग जो आपने डिलीट किया है या आपके किसी के पास रिक्वेस्ट भेजा है वो देखना चाहते हैं, तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपका जो कॉन्टैक्ट डिलीट हुआ है वो देखना चाहते हैं, तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको मैसेज डिलीट हुआ देखना है तो इस पर आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है, तो पढ़ लेते हैं यहाँ पर you can set date range for the information the include in your download, you can also choose Format and quality of the file. तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं डेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं कितने से कितने दिन का आप यहाँ पर वापस लेना चाहते हैं। एक लास्ट टाइम मतलब पिछले वर्ष का यहाँ पर लेना चाहते हैं, यानी कि जो एक साल का जो यहाँ पर लेना चाहते हैं डिलीट हुआ मैसेज या चैट, या एक मंथ का लेना चाहते हैं, या लास्ट मंथ का लेना चाहते हैं, या लास्ट वीक का, तो उस हिसाब से यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जितना आप लंबा सेलेक्ट करेंगे उतना यहाँ पर आपको टाइम लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने जो भी जितना आपको जितने टाइम का आप यहाँ पर हाँ मतलब सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर लिखा है सबमिट रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर आप सबमिट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेता है, चार पाँच मिनट का। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर ध्यान से पढ़ लीजिए, यहाँ पर लिखा है you can request copy of your information in any time, ठीक है। When your file ready you have four days to download your information for the page, downloading your page password protected process the only you have access. तो दोस्तों यहाँ पर ये आपकी बिल्कुल एक पीडीएफ के रूप में यहाँ पर ये आपकी कंप्लीट होगी। और कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी पीडीएफ बनकर वो आपको क्रोम पर ले जाएगी। क्रोम पर ले जाने के बाद दोस्तों वहाँ पर ओपन होगी। तो दोस्तों वहाँ पर आपकी डिलीट हुई चैट वापस आ जाएगी। तो यहाँ पर चार पाँच मिनट का यहाँ पर टाइम लगता है। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर पीडीएफ का ऑप्शन आ जाता है आपको उस पर क्लिक करना है, आपको फाइल के अंदर ले जाएगा। फाइल के अंदर ले जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्रोम के ऊपर ले जाएगा, वहाँ पर आपकी सारी चैट आपको देखने को मिल जाएगी। तो गाइज़ इस तरीके से आप देख सकते हैं, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब कर लीजिए।